दशमलव से भिन्न। दशमलव को भिन्न में बदलने के कुछ उदाहरण देखते हैं। पहला उदाहरण शून्य दशमलव चार है। इस परिस्थिति में चार का स्थानीय मान चार बटे दस है तो भिन्न चार बटे दस हो जाता है। क्या यह भिन्न अपने सरलतम रूप में है या इसे और छोटा किया जा सकता है? अंश और हर दोनों ही दो से विभाजित होते हैं। दो को दो से गुणा करने पर चार और दो को पाँच से गुणा करने पर दस आता है। इसलिए हम इसे दो बटे पाँच के रूप में छोटा कर सकते हैं। इससे हमारा उत्तर दो बटे पाँच आता है। जब भी हम किसी दशमलव संख्या को भिन्न में बदलते हैं तो हम भिन्न को उसके सरलतम रूप में बदल देते हैं। अगला उदाहरण शून्य दशमलव सात पाँच है। भिन्न को पचहत्तर बटे सौ के रूप में लिखा जा सकता है। यहाँ भिन्न का अंश और हर दोनों ही 25 से पूरी तरह भाग हो जाने वाले हैं। 25 का तीन गुणा पचहत्तर है और 25 का चार गुणा सौ है। इसीलिए इसका उत्तर तीन बटे चार है। अगला उदाहरण शून्य दशमलव शून्य चार है। इस परिस्थिति में चार का स्थानीय मान चार बटे सौ है, अर्थात भिन्न चार बटे सौ है। यहाँ अंश और हर दोनों चार से पूरी तरह भाग हो जाते हैं, इसलिए दोनों को चार से भाग करते हैं और इसका उत्तर एक बटे पच्चीस है। अगला उदाहरण दशमलव शून्य शून्य चार है। हम इसे भिन्न के रूप में चार बटे हजार लिख सकते हैं। हजार चार से विभाजित होता है। पच्चीस का चार गुणा सौ है। ढाई सौ का चार गुणा एक हजार है। इसलिए इस भिन्न को इसके सरलतम रूप में एक बटे दो सौ पचास में बदल दें। अगला उदाहरण तेरह दशमलव शून्य सात है। अब इस परिस्थिति में तेरह एक पूर्ण संख्या है। शून्य दशमलव शून्य सात को सात बटे सौ लिखा जा सकता है। तो हमें यहाँ पर एक मिश्र भिन्न मिलता है, तेरह और सात बटे सौ। तो क्या हम सात बटे सौ को सरलतम रूप में लिख सकते हैं? नहीं, क्योंकि ये पहले से ही अपने सरलतम रूप में है।
अगला उदाहरण पच्चीस दशमलव शून्य पाँच तीन है। यहाँ 25 एक पूर्ण संख्या है, तो हम 25 लिखते हैं और फिर भिन्न वाला भाग लिखते हैं, जो कि शून्य दशमलव शून्य पाँच तीन है। इसे तिरपन बटे हजार लिखा जा सकता है। तो यह हमारी मिश्र संख्या है। अगर आप चाहते हैं तो आप मिश्र संख्या को अनुचित भिन्न में बदल सकते हैं। आप इसे कैसे करेंगे? आप 25 और हजार को गुणा करते हैं और इससे जो उत्तर आता है उसमें तिरपन जोड़ देते हैं। यह नया अंश होगा और इसका हर हजार ही रहेगा। अगला उदाहरण बीस दशमलव शून्य पाँच है। बीस एक पूर्ण संख्या है, इसलिए हम बीस लिख देते हैं और इसके बाद हम भिन्न वाला भाग लिखते हैं, जो कि है पाँच बटे सौ। अब पाँच बटे सौ को इसके सरलतम रूप में बदला जा सकता है। हम जानते हैं कि बीस का पाँच गुणा सौ होता है, तो पाँच बटे सौ को एक बटे बीस के रूप में लिखा जा सकता है। तो हमारा उत्तर बीस पूर्णांक एक बटे बीस के रूप में लिखा जा सकता है और यह भी एक मिश्र संख्या है। और जैसा हमने पहले बताया, हम इसे एक अनुचित भिन्न में बदल सकते हैं। इस बार इसे करके देखते हैं। 20 को 20 से गुणा करने पर चार सौ आता है। दो का दो गुणा चार है, इसीलिए 20 का 20 गुणा चार सौ होगा। तो 400 जोड़ एक चार सौ एक होता है। यह हमारा नया अंश है और हर 20 ही है, तो हमारा उत्तर 401 बटे बीस है।